सच कहा है, जिन्दिगी जीनी है तो अपनी मर्जी से जी हो, क्योंकि इशारों पर तो सरकस में शेर भी नाचते हैं। मैं एक छोटी सी कहानी सुनाती हूँ, एक मेड़को का जुन एक पहाड पर चड़ रहा है। सब लोग एक रेस जैसी लगाए हैं, कौन पहले चड़ेगा, कौन उस पहाड के उपर लक्ष पर पहुँचेगा। उस गुरुप में, उस जुन में था, जो उपर चड़ रहा था। उसके साथी जो मेड़क नीचे खड़े थे, वो चल उचल की चिला चिला के कह रहे थे, अरे भया उपर मचड़, तू गिर जाएगा, तू गिर जाएगा, और गिरेगा तो बचेगा ने, क्योंकि उचाई बहुत है। लेकिन वो चड़ता गया, और वो एक समय आया, जब वो पहाड की चोटी पर पहुँच गया, अपने लक्ष पर पहुँच गया, जानते क्यों, क्यों वो मेड़क उपर चड़ पाया, क्योंकि वो मेड़क कानों से बहरा था। जब वो सब चिला रहे थे, मचड़, मचड़, तु गिर जाएगा, वो समझ रहा था, कि ये सब हाथ उठा के मुझे उकसा दे रहे हैं, तु चड़ जा, तु चड़ जा, तु चड़ जाएगा, हम तेरे साथ हैं। जीवन में कुछ करना है, तो बस बहरे बन जाएगे। अपने लक्ष की ओर बढ़िये, लोग क्या कहते हैं, ये सोचना बंद करिये। अगर आप यही सोचते रहे, कि लोग मेरे बारे में क्या सोच रहे हैं, तो फिर लोग क्या करेंगे। कुछ खांग को उनके लिए भी यही निवेदन है, अपने लक्ष उपर बढ़ें और दुनिया की बातों को दर किनार करके अपने लक्ष उपर ध्यान केंद्रित करें। इसी निवेदन के साथ राधे राधे।